अब दिन बर दिन ये स्पष्ट होते जा रहा है कि सीबीआई के डायरेक्टर अलोक वर्मा जी को हटाने के पीछे मोदी सरकार का पूरी की पूरी कोशिश है कि उनके जो धांधलियाँ जो हुई है उनके सरकार में, जो सीधा पहुँचती है प्रधानमंत्री तक और उनके केंद्र सरकार तक, इन धांधलियों को छुपाए। ये राफेल स्कैम की बात हो या और बाकी सब धांधली की बात हो। अब ये स्पष्ट हो चुका है कि जिस आधार पर जल्दबाजी में अलोक वर्मा जी को हटाया गया सीबीआई के डायरेक्टरशिप से, इसके पीछे सीवीसी सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर की रिपोर्ट के आधार पर किया गया। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की रिपोर्ट के बारे में जस्टिस रिटायर्ड पटनायक, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि वो सुपरवाइज करे सीवीसी की इंक्वायरी, वो कहते हैं कि इस इंक्वायरी में कोई भी भ्रष्टाचार का आरोप अलोक वर्मा के ऊपर साबित नहीं हुआ। और ये भी उन्होंने स्पष्ट कहा कि ये सीवीसी का रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट के बारे में उनकी कोई जानकारी नहीं है, ना उनकी भागीदारी है। तो स्पष्ट रूप से ये साबित हो रहा है कि सीवीसी ने ये रिपोर्ट दिया, जिस रिपोर्ट के आधार पर अलोक वर्मा जी को हटाया गया। और सीवीसी ने इस रिपोर्ट को बनाया किसके आधार पर? राकेश अस्थाना, जो डिप्यूटी डायरेक्टर थे या सीबीआई के ऑफिसर थे, उनकी जो आरोप थे अलोक वर्मा जी के ऊपर, उनके ऊपर ये रिपोर्ट बना। अब राकेश अस्थाना जी के ऊपर जो आरोप है, उन आरोपों को हटाने के लिए जो याचिका उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में दी, दिल्ली हाई कोर्ट ने उसको खारिज कर दिया। उल्टा ये कहा कि इनके ऊपर जो आरोप है उसके ऊपर जांच अनुचित है और ये जांच को 10 हफ्ते के अंदर पूरा किया जाना है। यानी मतलब उनको द्रोही के रूप में आरोपों को ठहराया गया, जो इस जांच के बाद ही पता चला। यानी जिस व्यक्ति के ऊपर एक चार्जशीट दिल्ली हाईकोर्ट ने लगाया, उनके आरोपों के आधार पर जल्दबाजी में बिना कोई मौका दिए हुए अलोक वर्मा को उनके खिलाफ जो आरोप है उनकी स्पष्टीकरण करें, बिना ये सब कुछ करे हुए जल्दबाजी में उन्होंने उनको हटा दिया गया। तो ये यही बात ये प्रमाणित करता है बहुत कुछ छुपाया जा रहा है आज इस सरकार से, जो लूट जो उन्होंने जो मचाया अपनी देश की और लोगों की संपत्ति के ऊपर। तो ऐसी परिस्थितियों में सीवीसी को उस पद पर रहने की अब कोई अधिकार नहीं है, उनको हटाना चाहिए। और जो आरोप उनके ऊपर जो अब खबरों में जो आ रही है, इन आरोपों के आधार पर एक जांच होनी चाहिए और उस जांच के आधार पर कार्रवाई होनी चाहिए, कानूनी कार्रवाई आज जो सीवीसी है उनके ऊपर। ये हम स्पष्ट है, देश के हित में ये ज़रूरी है, इस सीवीसी को उनके पद से हटाया।
ओ हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे, हम।